बिहार में शराबबंदी को लेकर लगातार चल रहे आरोप प्रत्यारोप के बीच जदयू संसदीय बोर्ड के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने दो टूक अंदाज में शनिवार को कहा कि 80 फीसद पुलिस वाले शराबबंदी को लेकर गंभीर नहीं हैं। बमुश्किल 20 फीसद पुलिस वाले ही शराबबंदी को लेकर गंभीर हैं। जिनके पास शराबबंदी को सख्ती से लागू कराए जाने का जिम्मा है, वही जब गंभीर नहीं है तो फिर सवाल उठाना लाजमी है। उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि बिहार में शराबबंदी के सफल नहीं होने के लिए 80 फीसदी पुलिस वाले जिम्मेदार हैं। कुशवाहा ने आगे कहा कि 80 फीसदी पुलिस वालों की शराबबंदी में कोई दिलचस्पी ही नहीं है। शराबबंदी की मौजूदा स्थिति के लिए यह एक बड़ी वजह है। कुशवाहा ने कहा कि यह स्थिति तब है जब खुद मुख्यमंत्री nitish kumar शराबबंदी को कामयाब बनाने के लिए जुटे हुए हैं। उन्होंने आगे कहा कि पुलिसकर्मियों को मुख्यमंत्री की तरह ही ईमानदारी से अपना कर्तव्य निभाना चाहिए। उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि बिहार में शराबबंदी का फैसला nitish kumar ने बेहद साहसिक तरीके से लिया। शराबबंदी कराना आसान काम नहीं, लेकिन इसके बावजूद बिहार में हम इस पर आगे बढ़े हैं। nitish kumar का संकल्प पूरे देश के लिए मिसाल बना है, लेकिन मुख्यमंत्री जिस मकसद के साथ काम कर रहे हैं, उसी मकसद के साथ पुलिस वालों को भी काम करना चाहिए। कुशवाहा ने सवालिया लहजे में यह भी पूछा कि बिहार में अगर शराब की तस्करी, उसकी बिक्री और निर्माण का काम हो रहा है तो यह पुलिस वालों की जानकारी के बिना कैसे संभव है? शराबबंदी सबके लिए फायदेमंद है और इसे कामयाब बनाने के लिए सभी को एकजुट होकर काम करना होगा। गौर हो कि बिहार में शराबबंदी के बावजूद पिछले दिनों जहरीली शराब से मरने वालों की संख्या को देखते हुए अब nitish kumar के इस सबसे बड़े अभियान पर सवाल उठ रहे हैं। सरकार से शराबबंदी कानून की समीक्षा करने की मांग विपक्षी कर रहा है। खुद मुख्यमंत्री nitish kumar यह कह चुके हैं कि वह 16 नवंबर को शराबबंदी की विस्तृत समीक्षा करेंगे। मुख्यमंत्री nitish kumar ने एक बात स्पष्ट कर दिया है कि बिहार में हर हाल में शराबबंदी लागू रहेगी और इसकी खामियों को दूर किया जाएगा।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।